हलो स्टुडेंट्स, वेलकम पू दिस चैनल, आम यूर मैच्स टेचार, टूटेंट्स टेचार, टूटेंट्स, चैप्टर, क्वाडिटी, एक्वेशन्स, एक्ससाइज 4.3, क्वेश्चन 7 को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे, इसके अल क्वेश्चन्स हम बिफूर सॉल कर चुके हैं, आप प्रिवेश वीडियो में, उन्हें भी पॉश्च कर जीज, ताकि आपको एक्ससाइज बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाए, तो यह क्वेश्चन इस, the difference of squares of two numbers is 180, यानि कि दो number हैं, जिनका square का difference कितना है, यहाँ पे 180 गिवन है, the square of the smaller number, 8 times the larger number, यहाँ हैं, हमें उन्हें क्या करना है, find करना है, तो very simple है, जब भी हमें कुछ find करना होता है, उसे ही हम क्या करेंगे, let कर लेंगे, तो यहाँ पे हम let करेंगे सबसे पहले, ठीक है, तो let कर लीजे, let the smaller number be x, smaller number अगर हमने x let कर लिया है, तो another जो larger number है, उसे भी let करना होगा, so larger number be y, ठीक है, इसे हमने कर लिया है, अभी दोनों numbers को let कर लिया है, तो now according to y square minus x square equals to 180, यह equation number आपकी 1, ठीक है, now जो आपका given है, उसे हम देख लेते हैं, the square of the smaller number, 8 times the larger number, तो the square of smaller number, क्या है, यह 8 times the larger number, यह 8 times the larger number, तो smaller number हमने लेट किया है, x, ठीक है, x square, यह 8, और larger number आपके पास है y, ठीक है, so यह आपकी equation number 2 हो गए, राइट, यह जो आपका question में given था, हमने उसी से make किया, okay, so now from equation number 1 and 2, now from equation 1 and 2, क्या करेंगे, हम x square की value को यहाँ पे equation number 1 में put कर देंगे, यहाँ पे देखिए, आपका y square है, minus x square के replacement पे हम put करेंगे, 8y, 8y equals to 1, 8, now यह आपकी quadratic equation form हो गई है, बट यह y के variable में है, okay, so no problem, किसी भी variable में हो quadratic equation है, हम उसे solve कर लेंगे, तो यहाँ पे हम इसको middle term split करके swap करेंगे, उसके लिए आपको मैंने पहले ही बताया है, कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे rough में देख लेज़े, इसे हम compare करेंगे, x square plus bx plus c equals to 0 से, a equals to आपके पास यहाँ पे 1 है, b equals to 8, c equals to 180, so first condition है, हम a into c करते हैं, it means 1 into 180, तो यह आपका 180 ही आएगा, आपको 180 के factors करने हैं, right, 180 के factors करने हैं, multiply करने पर, आपका आना चाहिए 180, and plus or minus करने पर, आपका आना चाहिए 8, तो आपको पता है, 10 into 8, यानि कि 10 into 8, sorry, 18, 18 into 10, ठेक है, 18 into 10, this is your equals to 180, और हम अगर 18 से minus 10 कर दें, तो यह आपका क्या आजाएगा, 8, right, तो 8 के replacement पर हम क्या put कर सकते हैं, 18 minus 10, यह आप practice करेंगे, तो आपको जादा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठेक हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, replace कर देते हैं, y square minus 18 minus 10 into y, इस 180 minus को हम यहाँ पर साइट पर note down कर लेंगे, equals to 0, ठेक हैं, आपको यहाँ पर देखे, y square minus enter करेगा, और साथ में y भी, तो 18y minus minus plus हो जाएगा, 10y minus 180 equals to 0, अके, दोनों से y आपका common है, तो y minus यहाँ से 18, यहाँ से plus, देखे, 18 into 180 का जो यहाँ पर factorization है, वो 18 into 10 है, तो 18, यहाँ पर 10 बहुत से हम क्या करेंगे, common ले लेंगे, तो यहाँ से y बचेगा, minus, यहाँ पर 10 into 18 था, 10 बहर आगया, तो आपका 18 बचेगा, equals to 0, अके, तो y minus 10 and y minus 10, बहुत से क्या आजाएगा, अगे, यह y minus 18 आपका common आजाएगा, next bracket में y plus 10 आपका बचेगा, equals to 0 आजाएगा, अके, now इसे हम क्या करेंगे, 0 की, 0 की equal करके, check कर लेंगे, if y minus 18 equals to 0, then y की value यहाँ से कितनी आएगी, आपके पास 18, and if y plus 10 equals to 0, then y की value यहाँ से कितनी आजाएगी, minus 10 आएगी, आपके पास यहाँ से, यह दो values आपको मिल जाएगी, y की, यह आपको दो values यहाँ से मिल गई है, बट हमें यहाँ पर क्या करना है, वो दो numbers find करने हैं, तो यहाँ पर हम case 1 and case 2 यहाँ पर देखें कैसे solve करेंगे, अभी, तो सबसे पहले, case 1, when y equals to कितना है, आपके पास 18 है, ठीक है, square of smaller number equals to, आपके पास given था, 8y, तो square of smaller number, it means, x square equals to 8 into y की वाली यहाँ से 18, तो 18 into 8 होता है, आपका 144, it means x square equals to 144, अभी square another side पर जाएगा, तो x equals to plus minus under root 144 हो जाएगा, 144 के factorization या factor क्या होते हैं, आपके 12 into 12 होते हैं, जो भी root में pairing होती है, तो 1 आपका बाहर आजाता है, यानि कि x equals to plus minus 12, ठीक है, यह आपका first case से आपके यह दो values आ गई हैं, another case यहाँ पर देख लिजिए, यहाँ पर side में, case 2, ठीक है, when y equals to minus 10, क्योंकि minus 10 भी तो आया है न, आपके पास, तो इसका भी हम यहाँ पर solve करेंगे, square of smaller number is equals to 8y, तो now value put कर लिजिए, यहाँ पर देखे, x square equals to 8 into minus y, यहाँ पर y के value है, आपके पास 10, so 10 put करेंगे, तो x square equals to minus 80 हो जाएगा, अभी square जो front पर आ जाएगा आपका, तो x square is equals to plus minus under root, sorry, यहाँ से square हट जाएगा, minus 80 आ जाएगा, okay, we know that यह आपका imaginary number हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर minus है, इसके अंदर, ठीक है, root के अंदर, यह बाहर नहीं आ सकता है, तो यह आपका जो number होगा, वो possible नहीं होगा, ठीक है, तो हम यहाँ पर reason लिख देंगे, because of square, a number is always positive, ठीक है, that's why आपका क्या हो जाएगा, x equals to minus 10 is not possible, okay, hence the number, the numbers are 18, 12 and 18 minus 12, ठीक है, यह आपके numbers हो जाएगे, जो हमें यहाँ पर find करना था, I hope exercise 4.3 question 7 आपको बहुत अच्छे से समझ में आओगा, if you have any doubt, then आप comment box में comment करके मुझसे पूच सकते हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पज़न दाती है, then please मेरे चैनल को subscribe करें, मेरी वीडियो को like करें, and bell icon को press करना न न भूलें, ताकि आपको आने वाली notifications सबसे पहले मिल सकें, thank you.